Hello aspirants, welcome to premamworldcivil channel. मैं प्रेम कुमार आप लोगों का स्वागत करता हूं तहे दिल से। और यहाँ पे हम लोग 67th BPSC Mains और UPSC 2023 Mains के लिए जो है Current Affairs, science and tech और उसके लिए answer writing कर रहे थे। तो उसमें हम लोग का आज का टॉपिक है COP26 और उसमें INDIA का रोल या INDIA के लिए मतलब कि क्या फ्यूचर है। तो सबसे पहले आप अगर चैनल पर नए होंगे तो please subscribe the channel and it's my humble request कि वीडियो को लाइक कर दें and please share this video among your friends on Telegram, WhatsApp etcetera and support the channel, stay tuned with us. And चलिए यहाँ पे आप COP26 जो है ये कहाँ पे हुआ है पहले ये कमेंट करिए। I think सभी लोग कमेंट कर चुके हैं और इजी भी है, glasgow स्कॉटलैंड में हुआ था। लेकिन आपको बताना है कि COP27 कहाँ पे हो रहा है और होने वाला है। तो यहाँ देखिए COP27, जल्दी से कमेंट बताइए, ये आपको इजिप्ट में होने वाला है। तो ये पीटी के लिए भी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, और यहाँ पे हम लोग होलिस्टिक कवरेज कर रहे हैं पीटी मेंस सबके लिए और UPSC BPSC के लिए सबके लिए इंपॉर्टेंट है और भी अदर एग्जाम के लिए भी। तो देखिए COP26 ये कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज होता है और UNFCCC दो चीज़ आपको ये यहाँ पे हर जगह मिलेगा। तो United Nation Framework Convention on Climate Change, तो इसको ध्यान में रखिएगा, United Nation Framework Convention on Climate Change और कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज। तो ये सब चीज़ें ध्यान में रखिएगा। और यहाँ पे हम लोग देखिए कि किस किस टाइप का क्वेश्चन बनेगा ये COP26 और INDIA पे, तो वो हम लोग देखेंगे। फिर उसके बाद इंट्रो, बॉडी और कंक्लूजन देखेंगे। तो इतना सारा चीज़ देखना है हम लोग को। और प्रीवियस वीडियो नहीं देखो तो जाकर देखिएगा, बहुत सारे टॉपिक पर डाला जा चुका है। और चलिए टाइम वेस्ट नहीं करते हुए स्टार्ट करते हैं। सबसे फर्स्ट क्वेश्चन कैसे फ्रेम किया जा सकता है, describe the major outcomes of twenty six session of COP COP to UNFCCC। तो जो कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज का जो 26 नंबर का जो सेशन हुआ उसमें क्या आउटकम्स निकल के आया, क्या मतलब कि ये डिसीजन आया। What are their commitments made by India in this conference. तो इस सम्मेलन में INDIA के द्वारा किस टाइप का ये कमिटमेंट किया गया। तो I think आप लोग पंचामृत नाम सुने होंगे, पंचामृत, तो यही INDIA का तरफ से मतलब कि कमिटमेंट किया गया, 5 इसमें है कमिटमेंट। तो वो सब हम लोग आगे देखेंगे। एंड कोई डायमेंशन छूटेगा तो आप लोग कमेंट में ज़रूर हमको इन्फॉर्म करिएगा एंड अपना फीडबैक भी दीजिएगा। चलिए यहाँ पे सेकंड क्वेश्चन कैसा फ्रेम किया जा सकता है, discuss the measures need to realise a climate change targets that India had declare to achieve by ये 2070। सॉरी ये CLIMATE CHANGE मैंने बोल दिया, कार्बन न्यूट्रलिटी होना चाहिए यहाँ पे, कार्बन का मतलब न्यूट्रल करने का। और जो वही चीज़ हुआ CLIMATE CHANGE में, मतलब कि आपको 2070 तक आपको अचीव करना है, कार्बन न्यूट्रल बनाना है देश को। तो ये दोनों क्वेश्चन बनाया जा सकता है। ये क्वेश्चन ज़्यादा UPSC के लिए है और ये थोड़ा सा BPSC के पर्सपेक्टिव से है, तो और भी क्वेश्चन बनाया जा सकता है। तो यहाँ पे हम लोग होलिस्टिक कवरेज करेंगे। चलिए यहाँ पे इंट्रो कैसे लिखना है आपको, तो सबसे पहले आप इसका इंट्रो कंटेक्स्ट से देख सकते हैं कि यूके ने होस्ट किया ये ट्वेंटी सिक्स यूएन क्लाइमेट ये चेंज कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज़ का, ये COP26 जिसका नाम दिया जाता है, glasgow स्कॉटलैंड में हुआ था। ये कब हुआ था, 31 अक्टूबर से लेकर 12 नवंबर 2021 थे, इक्कीस तक। इस बार भी नवंबर दिसंबर में होने वाला है ये कितना नंबर का था ये, COP 26 था ना, तो COP 27 होगा, ये 22 में होगा और ये इजिप्ट में होगा, इजिप्ट में और 22 में। तो यहाँ पे देखिए COP 26 summit brought parties together to accelerate action towards an United Nation Framework Convention on Climate Change. तो यह जो है एक समिट जो है ये सभी पार्टी जितने भी इसके मेंबर हैं तो उन लोगों को ये एक्सेलरेट करता है कि आप लोग ऐसा एक्शन कीजिए जिससे कि हम लोग CLIMATE CHANGE से निपट सकें। तो यह बहुत ही मतलब कि बड़ा मुद्दा है। तो देखिए UNFCCC के आपको अकॉर्डिंग आपको COP 26 का क्या गोल है, तो चार गोल्स के रूप में ये बांटा गया है, क्लासीफाई किया गया है। तो फर्स्ट नंबर गोल्स क्या है, तो आप देखिएगा नेट जीरो बाई 2050, फिर मोबिलाइज फाइनेंस, ये 2050 तक मतलब कि मिड सेंचुरी तक आपको नेट जीरो कार्बन इमिशन पे बनना है। और यहाँ पे सेकंड एक है adopt to protect communities and national ये हैबिटेट, मतलब जो भी कम्युनिटीज़ है जो भी नेशनल हैबिटेट है उसको प्रोटेक्ट करना, फाइनेंस को मोबिलाइज करना। और चौथा है वर्क टुगेदर टू डिलीवर, ये मतलब कि एक साथ काम करके ये कुछ डिलीवर करने के बात कर रहा है। तो क्या डिलीवर करना है तो यहाँ देख लीजिएगा पेरिस रूल बुक को आर्टिकल नंबर 6 के बारे में गूगल कर सकते हैं आप लोग। और एक ऐसा लिस्ट ऑफ ये डिटेल्ड रूल्स बनाने के लिए एक फ्रेमवर्क तैयार करना, तो ये एक गोल है। और यहाँ पे एक नेट जीरो ये था, तो 1.5 डिग्री सेल्सियस तक का टेम्परेचर को आपको रखना है, उसे ज़्यादा बढ़ने नहीं देना है, ये है। और 2030 तक इमिशन रिडक्शन टारगेट को ये फुलफिल करना है। तो यहाँ पे एक ग्लोबल कार्बन टारगेट हम लोग देखेंगे, ये वो सब आगे देखेंगे बजट, ग्लोबल कार्बन बजट, तो वो सब देखेंगे। यहाँ पे देखिए ये प्रोटेक्ट और रिस्टोर करना है जो भी इकोसिस्टम है, और ऐसा डिफेंस बिल्डअप करना है और वार्निंग सिस्टम जिससे कि रिजिलिएंट इंफ्रास्ट्रक्चर और एग्रीकल्चर बन सके। और फाइनेंस मोबिलाइज करने में क्या है कि डेवलप्ड नेशन जो है एटलीस्ट 100 बिलियन डॉलर का जो है क्लाइमेट फाइनेंस के लिए पर ईयर ये मतलब कि अपना योगदान दे, तो इसको भी आप लोग डाटा को यूज कर सकते हैं। और इंटरनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन भी ये इसमें कुछ दे सकते हैं योगदान। तो ये हम लोगों ने देखा कि इसका इंट्रो क्या लिखा जाएगा और क्या इसका गोल है। अगर गोल पूछा तो लिखना, नहीं तो ऐसा नहीं कि सब छाप देना है। तो जो पूछेगा, जैसे मान लीजिए आपको यहाँ पे अचीवमेंट पूछेगा तो अचीवमेंट लिखना है, चैलेंज पूछेगा तो चैलेंज लिखेगा, इंडिया का स्टैंड पूछेगा, इंडिया का क्या टारगेट है तो वो लिखना है। तो आप अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन का डिमांड आप लोग लिखिएगा। चलिए यहाँ पे अचीवमेंट में क्या क्या पॉइंट लिखना रहता है, एक यहाँ पे मैंने शॉर्ट बना देता है आपको, आपको कन्फ्यूजन नहीं हो, याद करने में ईजी हो। तो ग्लोबल टेम्परेचर जो बढ़ रहा है उसको ग्लोबल वार्मिंग से रिलेटेड एक है, और फॉसिल फ्यूल से ये जो भी निकलता है उसको रोकने के लिए है, और एक मीथेन प्लेज है, मीथेन का प्रोडक्शन को रोकने वाला या जो भी हो। और यहाँ पे देखिए एक डिफॉरेस्टेशन से रिलेटेड है। तो इतना सारा अचीवमेंट पे ये इसके मीटिंग में बात हुआ था। देखिए new global and country target, तो क्या क्या है, तो 1.5 डिग्री सेल्सियस से जो है टेम्परेचर को ज़्यादा एक्सीड नहीं करने देना है, तो यही टेम्परेचर वाला बात यहाँ पे आ गया।
और ये got about 140 countries to एक announce target dates for bringing emission down to net zero. तो ये बोल रहा है कि मतलब अपना एक टारगेट बताएं कि कब तक ये नेट जीरो प्राप्त करेंगे। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इंडिया अनाउंस कर दिया है ये नेट जीरो टारगेट ये 2017 तक कार्बन न्यूट्रल बनने के लिए। और glasgow का ब्रेक थ्रू एजेंडा है एक, तो इसमें क्या है 42 कंट्रीज़ के साथ इसमें इंडिया भी इंक्लूडेड है। तो ये glasgow ब्रेक थ्रू एजेंडा, ये जी बी ये आप लोग बोल सकते हैं। तो इसमें क्या है कि एक कोऑपरेटिव एफर्ट लगाना है, मतलब सब लोग मिलकर एफर्ट करेंगे to accelerate development and deployment of clean technology and sustainable solution. तो जो भी क्लीन टेक्नोलॉजी है जैसे रिन्यूएबल एनर्जी से रिलेटेड और सस्टेनेबल सॉल्यूशंस है, तो ये सभी एरिया में आपको लगाना है, जैसे क्लीन ये पावर से रिलेटेड, ये रोड ट्रांसपोर्ट, स्टील और हाइड्रोकार्बन, हाइड्रोजन। तो ये ग्रीन हाइड्रोजन का कंसेप्ट निकल के आ रहा है, इलेक्ट्रिक व्हीकल। तो ये सब आप लोग ज़रूर से ज़रूर ये सब टॉपिक देखते रहिएगा। देखिए थर्ड नंबर ये आपका अचीवमेंट क्या है, फेजिंग डाउन कोल कंजप्शन, जो भी कोल का कंजप्शन ज़्यादा खर्च हो रहा था उसको कम कर देना है। तो ये European countries have pushed hard for its phase out. तो यूरोपियन कंट्री अच्छा वर्क किए हैं क्या, तो और डेवलपिंग कंट्रीज ये रेसिस्ट कर रहे हैं थोड़ा, क्योंकि वो अभी डेवलप करना चाहते हैं। तो मान लीजिए आपको ग्रीन एनर्जी पे ये करने में पैसा भी तो खर्च होता है। तो एक मिडिल पाथ है सजेस्ट किया गया इंडिया के द्वारा कि रिफर्ड एट cop 26, और cop 26 में इंडिया ने रिफर किया कि एक फेज डाउन किया जाए कोल बेस्ड पावर के लिए, मतलब कि कोल बेस्ड जो भी एनर्जी आप जो भी आप लोग कर रहे हैं टेक ये उसको कम कीजिए। और एक है बेस्ट केस सिनारियो, तो चौथा नंबर का अचीवमेंट क्या है, तो क्लाइमेट एक्शन ट्रैकर एक है, सी ए टी कैट बोल दीजिए, एक इंडिपेंडेंट ऑर्गेनाइजेशन है। इसके अनुसार बोला है कि अगर टारगेट पूरी तरह से अचीव कर लिया जाए, फुली अचीव हो जाए, तो ये लिमिट करेगा ग्लोबल वार्मिंग को कितना तक, तो 1.8 डिग्री सेल्सियस। लेकिन हम लोग को कहाँ से नहीं बढ़ने देना, 1.5 डिग्री सेल्सियस का टारगेट रखे हैं। लेकिन ये जो कैट है वो बोला है कि 1.8 डिग्री सेल्सियस से नहीं बढ़ेगा अगर फुल्ली अचीव कर लिए तो। तो ये भी एक मुद्दा का बात है, ग्लोबल वार्मिंग बहुत ही मतलब कि फिर आपको इंक्रीज इन सी लेवल देखने को मिलेगा, बहुत सारा मतलब कि भयावह स्थिति देखने को मिलेगा। However it also warned that the target for 2030 are insufficiently ambitious unless significantly tightened, the world is more likely to end up seeing global temperature rise by 2.1 to 2.4 degree Celsius. देखिए अभी 2.1 से 2.4 तक बढ़ने का ये उम्मीद लगाया जा रहा है इसके अनुसार। तो ये बहुत ही मतलब कि ये ग्लोबल टेम्परेचर को हाई करने का बात कर रहा है। तो इतना सारा आप इसके अचीवमेंट में लिख सकते हैं। फिर आपको सेटबैक्स या चैलेंज में क्या लिखना है, तो यहाँ देखिए वॉलंटरी टारगेट है, तो यहाँ पे कोई ऐसा मैकेनिज्म नहीं है कि इसको इन्फोर्समेंट किया जा सके और कोई पंक ये नॉन कंप्लायंस कर रहा है, कोई मतलब कि अच्छे से फॉलो नहीं कर रहा है, तो उसके लिए कोई पेनाल्टीज भी नहीं है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बहुत सारा टारगेट जो है केवल कंडीशनल है और unavailability of adequate financial support. अगर फाइनेंशियल सपोर्ट मिला तो काम होगा, वो मतलब उस टारगेट को फुलफिल किया जाएगा, नहीं तो कंडीशनल उसको छोड़ भी दिया जा सकता है। तो ये भी थोड़ा सा मतलब कि एक तरह से टाइम बाउंड और एक तरह से मतलब कि एस्पायरिंग और ये वॉलंटरी टारगेट है बस।
तो देखिए दूसरा नंबर का चैलेंज क्या है, ये स्पेसिफिक डिटेल और एक्शन का जो है अभाव है। तो many countries have not provided details on specific action. तो कोई भी बहुत सारा देश है जो कि एकदम स्पेसिफिक एक्शन नहीं देते हैं माइक्रो लेवल पे, केवल ऊपर ऊपर ही बोल देते हैं कि नेट जीरो करना है करना है, कब तक करना है अच्छे से ये भी डिफाइन नहीं करते हैं और अच्छा से इस पर वर्क भी नहीं करते हैं। तो यहाँ पे देखिए इससे अनसर्टेनिटी क्रिएट होता है कि ये कब तक अचीव किया जा सकता है, तो ये इसका चैलेंज हो जाएगा। और एक और चैलेंज है कि क्लाइमेट जो कोई फाइनेंस है उसको सिक्योर करने में फेलियर हो रहा है। तो कैसे, तो यहाँ पे देख लीजिए आप, develop country parties to scale up their provision of climate finance, it failed to formally secure funding commitments from developed nation. तो जो डेवलपिंग कंट्रीज है वो तो थोड़ा सा अच्छा कर रहे हैं क्लाइमेट फाइनेंस को लेकर, बट डेवलप जो नेशन है वो अच्छा से इसमें फाइनेंस नहीं दे रहे हैं। तो मैंने ऊपर बताया था कि इतना डॉलर का ये देना था उन लोगों को, तो डाटा याद करिएगा। और यहाँ पे एक और है unequal distribution of carbon budget. तो जो कार्बन बजट है, जैसे कि मान लीजिए कितना कार्बन प्रोड्यूस कर रहे हैं, तो वो मतलब कि किसी देश का ज़्यादा है किसी देश का कम है। तो आप लोग देख सकते हैं ये चाइना सबसे ज़्यादा कार्बन बजट ये प्रोड्यूस करता है ग्लोबल में, और यूएसए दूसरे पे है, फिर थर्ड नंबर पे यू है, और इंडिया को फोर्थ कोई बोल रहा था, मतलब कि इसी कंट्री में से शायद चाइना, बट ये देख लीजिएगा, इसको चेक करिएगा। देखिए वर्ल्ड का टॉप थ्री लार्जेस्ट इमीटर क्या होना चाइना, यूएसए, यूरोप, और अकाउंट करते हैं कि इतना थर्टी परसेंट ऑफ वर्ल्ड के जनसंख्या का तीस परसेंट ये तीन मेंबर मिलकर करते हैं, बट अठहत्तर परसेंट ये कार्बन बजट को प्रोड्यूस करते हैं। तो ये बहुत ही मतलब कि ये मुद्दा है। फिर यहाँ पे देखिए चाइना जो है बोला है कि मतलब बोला नहीं ये आपको पीक इमिशन इसका पहुँच जाएगा ट्वेंटी थर्टी तक, और बोला है कि हम नेट जीरो दो हज़ार साठ तक करेंगे। तो चाइना को मतलब और थोड़ा पहले भी करना चाहिए, तो ये भी एक चैलेंज है। और यहाँ पे देखिए ये आपको चौवन परसेंट ग्लोबल कार्बन बजट को ये प्रोड्यूस करता है, और, और पॉपुलेशन कितना है एटीन पॉइंट सेवन, और इंडिया में सेवनटीन परसेंट के आसपास होगा पॉपुलेशन, और बहुत ही कम करता है इंडिया। देखिएगा आगे यूरोपियन यूनियन के पास सिक्स पॉइंट एट परसेंट पॉपुलेशन है, ये nine point five percent global carbon budget करता है, और यूएसए के पास फोर पॉइंट टू परसेंट पॉपुलेशन है, ये कमी है सबसे, लेकिन ये सेकेंड नंबर पे है fourteen point two percent of carbon budget. देखिए यहाँ पे नेट जीरो पे बहुत ज़्यादा फोकस किया जा रहा है, ये एक बट ये मतलब कि ऐसा कोई अपॉर्चुनिटी नहीं देगा कि आपको कार्बन का स्पेस सबको बराबर मिल जाए या नहीं मिल रहा है या नहीं, तो ये भी एक तरह का चैलेंज है। तो इतना सारा चैलेंज हम लोगों ने देखा, तो आप इसको फिर से रिवाइज कर सकते हैं कि वॉलंटरी टारगेट है, और यहाँ पे ये स्पेसिफिक डिटेल एक्शन कोई देश नहीं देते हैं, और क्लाइमेट फाइनेंस अच्छा से डेवलपमेंट नहीं दे रहे हैं, और कार्बन बजट का अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन है। और यहाँ पे देखिए अनाउंसमेंट में क्या क्या किया गया था, तो फॉरेस्ट से रिलेटेड कुछ अनाउंसमेंट था, मीथेन से रिलेटेड, कार से रिलेटेड, कोल से रिलेटेड और प्राइवेट फाइनेंस से रिलेटेड। तो मीथेन में क्या था, तो मीथेन में बोला गया था कि मीथेन के प्रोडक्शन को ये तीस परसेंट तक ही रखना है, कब तक, दो हज़ार तीस तक, तीस तीस ऐसे याद कर सकते हैं। और यहाँ पे जीरो इमिशन व्हीकल के द्वारा होगा दो हज़ार चालीस तक। तो ये बहुत ही मतलब कि एम्बिशियस टारगेट है, अच्छा टारगेट है। और यहाँ पे डिसअपॉइंटमेंट या चैलेंज में ही ये एक और पैटर्न पे लिखने का अगर तरीका है तो मैंने लिखा है फेजिंग आउट कोल, ऊपर देखा था हमने, इनएडिक्वेट फंडिंग फॉर एडाप्टेशन, यही ये फंडिंग में यहाँ पे जो है अनइक्वल या कहाँ गया, फाइनेंसिंग यहाँ पे था ना, फाइनेंसिंग ये क्लाइमेट फाइनेंस में, तो वही वाला टॉपिक। फिर यहाँ पे देखिए shortfall in Paris agreement target, जो पेरिस एग्रीमेंट टारगेट है उसको शॉर्ट मतलब कि हो रहा है, उसको अच्छा से इंप्लीमेंट नहीं हो रहा है, आर्टिकल नंबर सिक्स को भी जिक्र कर सकते हैं। फिर यहाँ पे कंपनसेशन, जो भी लॉस और डैमेज होता है उसके लिए इशू है। फिर आपको ग्लोबल मीथेन प्लेज ये बताया ना तीस परसेंट दो हज़ार तीस तक कम, ये डिफॉरेस्टेशन को भी इन करने का बात चल रहा था, तो ये बहुत ही मतलब ये ये इन करना बहुत मुश्किल है, बट कम किया जा सकता है। तो देखिए इतना सारा टॉपिक हो गया, क्या हम लोगों ने देखा, इंट्रो कैसे लिखना है वो देखा हम लोगों ने, फिर उसको गोल क्या है, चार गोल में हम लोगों ने देखा, फिर बॉडी में हम लोगों ने देखा कि इसका क्या अचीवमेंट रहा है, फिर इसका क्या चैलेंजेस या सेटबैक्स है। और अब हम लोग चलते हैं ये इंडिया का इसमें कमिटमेंट क्या रहा है, तो उस पर देखते हैं COP 26 में। चलिए, India is the third largest emitter in terms of net emission, whereas it had the lowest per capita emission. सबसे ये पर कैपिटा इनकम में अगर ये इमिशन देखा जाए तो सबसे कम है इंडिया का, लेकिन ये थर्ड लार्जेस्ट इमिटर माना जा रहा है among major economy of the world. तो ये फाइव परसेंट ये इमिशन करता है, सेवनटीन परसेंट अगर पॉपुलेशन देखा जाए तो। ये थर्ड नंबर क्यों बोल रहा है, आई थिंक ये यूरोपियन यूनियन को कंट्री नहीं शामिल कर रहा है, वो एक तरह से ग्रुपिंग है ना, बहुत सारा कंट्री आता है। तो इस तरह से आप लोग देख सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए India has announce its net zero targets, कब तक, COP 26 में ये हम लोग अनाउंस किए थे, कब तक, पेरिस एग्रीमेंट को 2015 को लागू करके ये 2070 तक। तो ये इंपॉर्टेंट है और थर्ड इमिटर है और पाँच परसेंट इमिशन करता है मात्र, और सेवनटीन परसेंट पॉपुलेशन जबकि है। और चाइना के पास अट्ठासी पॉइंट सात था और बहुत ही वो सेवेंटी कितना के आसपास कर रहा था, एक बार देख लीजिएगा यहाँ पे फिफ्टी फोर परसेंट, मतलब पचास परसेंट ज़्यादा तो अकेले चाइना कर रहा है। तो यहाँ देखिए इंडिया का फाइव पॉइंट ये एजेंडा प्लेज आप देख सकते हैं, पंचामृत जिसको नाम दिया जाता है। तो इसमें क्या था, सबसे नंबर वन पे था, आपको नेट जीरो करना था ट्वेंटी सेवेंटी तक, मतलब कि ये आपको यहाँ पे कार्बन न्यूट्रल बनना था इंडिया को, ये अनाउंस किया है ट्वेंटी सेवेंटी तक करेंगे। और यहाँ पे 500 गीगावाट को आपको नॉन फ्यूसिल फ्यूल एनर्जी से कैपेसिटी को बढ़ाना है 2030 तक। 2030 तक ही आपको ये नॉन फॉसिल फ्यूल से 500 गीगावाट और रिन्यूएबल एनर्जी से 50 परसेंट। और यहाँ पे देखिए इमिशन इंटेंसिटी को घटा कर पैंतालीस परसेंट कर देना है। तो क्या क्या याद रखना है, पचास परसेंट आपको रिन्यूएबल एनर्जी, पचास परसेंट रिन्यूएबल एनर्जी यहाँ देखिए, और आपको ये N F F non fossil fuel energy से 500 गीगावाट, 50 से 500, और यहाँ पे 45 कर दीजिएगा इमिशन इंटेंसिटी करने के लिए। और एक बिलियन टन्स का सी ओ टू को हम लोग रिड्यूस करना है, एक बिलियन टन, तो एक ट्रिलियन फाइव ट्रिलियन सुने होंगे तो एक बिलियन कर दीजिएगा। और 2070 तक इसको करना है, ये याद कर लीजिए। तो इतना सारा पाँच ये हम लोग का था, तो आप लोग देख सकते हैं कि पंचामृत में क्या था। और इंडिया का क्या एफर्ट रहा है ये देखते हैं। इंडियाज रिन्यूएबल एनर्जी कैपेसिटी जो है फोर्थ है इन वर्ल्ड रिन्यूएबल एनर्जी में, फोर्थ, और ये ग्रो कर रहा है बहुत ही रैपिड स्पीड में।
ये increase in increase of about 25% in renewable energy capacity in last 4 years. चार साल में इंडिया में जो है ऑलमोस्ट 25% का ये ग्रोथ देखा गया है किसमें, तो रिन्यूएबल एनर्जी में। तो ये सब बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए इंडियन रेलवे जो है अगर नेट जीरो 2030 तक अगर कर ले तो अकेले 60 मिलियन टन्स का जो इमिशन को रोका जा सका है, कम किया जाएगा। और इंडिया ने एक लॉन्च किया है international institution for climate action such as international solar alliance और सी डी आर आई, जिसको कि coalition for disaster resilient infrastructure बोला जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट है ये, डिजास्टर मैनेजमेंट में आपको यूपीएससी में पूछा जाता है। और इंटरनेशनल सोलर अलायंस भी इंपॉर्टेंट है, इस पर भी अगर टाइम मिलेगा तो हम लोग वीडियो बनाएंगे। इंडिया, यूके और ऑस्ट्रेलिया तीनों मिलके ये लॉन्च किया है कौन सा, तो I R I S iris, जिसका फुल फॉर्म है infrastructure for resilient island states. तो आइलैंड के लिए रिजिलियंट बनाना है तो इंफ्रास्ट्रक्चर तो डेवलपिंग कंट्रीज में आइलैंड नेशन के लिए है। देखिए एक लीड आई टी भी है, न्यूज़ में देख लीजिएगा, ये गूगल पे कर करके गूगली बन जाइए, थोड़ा थोड़ा क्यूरियस बनिए दोस्तों, और सब चीज़ मेरे पे डिपेंडेंट मत, कुछ अपने से भी करिए। India will also be part of the launch of green grids initiative G G I, इसका भी पार्ट है इंडिया। और लीड आई टी चेक करके बताइएगा हमको, ये आप लोग के लिए होमवर्क है। देखते हैं कौन ये क्यूरियस है और कौन इतना अच्छा मेहनत कर रहा है। चलिए वे फॉरवर्ड में क्या लिखना है, तो सजेशन फॉर लार्जेस्ट इमीटर, तो जो बहुत बड़े बड़े इमीटर है जैसे चाइना है, तो ये 2050 तक कर ले, ये 60 तक बोला है ना शायद, 50 तक, हाँ, तो ये भी देखिए। और फिर आपको यहाँ पे 2040 तक यूएसए बोला है नेट जीरो करने के लिए, यूरोपियन यूनियन 2045 तक बोला है, इंडिया 2070 तक बोला है। तो चाइना का कम से कम याद रख सकते हैं, या यूएसए का 2040 ही है। तो कोल बेस्ड पावर और इंडस्ट्री के लिए आप देखिएगा तो इंडस्ट्री यहाँ पे no commitment from this, sorry India, India ने कोई कमिटमेंट नहीं किया है ये कोल बेस्ड पावर में कि हम कम करेंगे। ये रिन्यूएबल एनर्जी को 2030 तक का गोल जो है रखने के लिए ये 45%, तो ये भी है। और यहाँ पे देखिए ई व्हीकल्स को इनकरेज करने के लिए ये इसमें मतलब कि एक वे फॉरवर्ड बताइए, तो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का फ्यूचर क्या है या इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का क्या चैलेंजेज है, कैसे इसको मतलब कि रन कराया जाएगा, ये सब पे एक मेंस का अलग टॉपिक है और क्वेश्चन बन सकता है, तो इस पर हम लोग वीडियो लाएंगे। और वीडियो चाहिए तो कमेंट में जरूर बताइएगा इलेक्ट्रिक व्हीकल्स पे। और ये फाइव जी टेक्नोलॉजी और बायोटेक पर वीडियो डाला जा चुका है, आई बटन में मिल जाएगा या कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा, या सर्च करिएगा सड़सठ B P S C five G technology या बायोटेक्नोलॉजी तो मिल जाएगा। चलिए यहाँ पे phase out petrol and diesel in transport in India, तो जो भी पेट्रोल और डिजिटल है डीजल है उसको ख़त्म करना है। और बायोएथेनॉल का भी आप लोग न्यूज़ में यहाँ पे दिखा सकते हैं। और इलेक्ट्रिक व्हीकल पर हम लोग को शिफ्ट होना है। Need of policy change, policy में चेंज लाने का है। रिजॉल्विंग प्रॉब्लम जैसे कि क्रिएटिंग इफेक्टिव इलेक्ट्रिसिटी मार्केट, तो मान लीजिए इलेक्ट्रिक व्हीकल्स तो ला रहे हैं लेकिन इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिसिटी मार्केट अच्छा नहीं रहेगा, चार्जिंग में प्रॉब्लम होगा तो फिर अच्छा से इसका फ्यूचर नहीं हो पाएगा, तो ये सब हम लोग देखेंगे। चलिए कंक्लूजन में आपको क्या लिखना है, तो cop 26 of Glasgow is a Promising start on emission reduction, however much more is expected to be done. ये एक प्रोमिसिंग स्टार्ट तो है इमिशन को रिडक्शन करने के लिए, कम करने के लिए, जो भी यहाँ पे इमिशन हो रहा है, बट ये इससे भी अच्छा मतलब कि एक्सपेक्ट किया जा सकता है। इंडिया के कंटेक्स्ट में अगर देखा जाए, it needs to work out a detail action plan. Detail action plan India की तरफ से आना चाहिए ताकि फेज आउट डाउन किया जाए कोल बेस पावर जनरेशन को। यही सबसे इंपॉर्टेंट हम लोग में कोल बेस को कम करना और यहाँ पे इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को बढ़ावा दिया जाए खूब ज़्यादा। तो यहाँ पे वीडियो का ख़त्म होता है दोस्तों। थैंक्स फॉर वाचिंग एंड अभी वीडियो पे जाइएगा मत, देखिए यहाँ पे स्टे ट्यून भी तस रही है। यहाँ पे फाइव जी टेक्नोलॉजी पे वीडियो डाला जा चुका है, देखिए बायोटेक्नोलॉजी पे डाला जा चुका है, ये जेम्स वेब टेलीस्कोप पे भी डाला जा चुका है, ये यूपीएससी में आया हुआ भी क्वेश्चन है। तो जैसे स्टार डस्ट पूछा था ना, तो उस तरह से इसको भी आप लोग तैयार करिएगा। और किसी टॉपिक नासा पार्कर सोलर मिशन पे चाहिए कि नहीं कमेंट बताइएगा। हाइड्रोजन मिशन पे भी वीडियो आएगा, आप लोग हम लोग के चैनल से जुड़े रहें। और बहुत सारे टॉपिक पे आएगा, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे भी आएगा, जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक होगा तो सब हम लोग कवर करेंगे, फ्लड एंड ड्रॉट से भी रिलेटेड। तो पीएम गति शक्ति नेक्स्ट टॉपिक होगा हम लोगों का, उस पर आएगा मास्टर प्लान जो है, national master plan. PM divine पे भी अगर बोलिएगा लोग तो वीडियो बनेगा। तो यहाँ पे देखिए बायोटेक्नोलॉजी मैंने बता दिया, वीडियो बन गया है, और ये आपको यहाँ पे फाइव जी पे भी बन गया है, देख लीजिएगा। और जी एस वन और जी एस टू के लिए सड़सठ BPSC Mains के लिए स्ट्रेटजी सिलेबस और जो भी आपको प्रोबेबल टॉपिक्स, गेस्ट टॉपिक्स सब डाला जा चुका है, उसका वीडियो देख लीजिएगा जाकर। और यहाँ पे G twenty, I two E two, ये श्रीलंका इकोनॉमिक क्राइसिस और रशिया यूक्रेन, ये टॉपिक पे वीडियो डाला गया है आई पे, आप लोग जरूर से जरूर विजिट करें। And it's my humble request कि अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो यार, इसमें आपका क्या जा रहा है, इससे हम लोग को मोटिवेशन मिलता है। And please like the video and please share this video among your friends on various platform. देखिए अड़सठवां BPSC पीटी के लिए हम लोग एक how to score 120 plus एक वीडियो डाला, डाले हैं, तो उसको आप लोग सर्च कर सकते हैं या आई बटन में मिल जाएगा। इसके लिए बुक्स और स्ट्रेटजी सिलेबस क्या होना चाहिए उसके लिए भी वीडियो डालेंगे, आप लोग उसको भी चेक करिएगा। और UPSC 2023 पीटी और मेंस के लिए क्या सिलेबस स्ट्रेटजी बुक लिस्ट होना चाहिए उस पर वीडियो आएगा, देख लीजिएगा। और फाइव जी टेक्नोलॉजी मैंने बताया ये डाला गया है, और यहाँ पे ये हम लोग ये, ये, ये डिस्कस किए हैं UPSC 2023 के लिए, देख लीजिए यहाँ पे। और ये आपको बुक लिस्ट है, और यहाँ पे देख लीजिए यूपीएससी के लिए सिलेबस मैंने पूरा एकदम लिख कर रखा है मेंस के लिए सब्जेक्ट भी। और यहाँ पे बीपीएससी के लिए भी ये टॉपिक्स एकदम माइक्रो डिटेल्ड ये आपको डिकोडिंग किया गया सिलेबस, और स्ट्रेटजी भी यहाँ पे है, आप लोग देख सकते हैं, और वो सब वीडियो जाकर देख सकते हैं आप लोग। और एंड आप लोग कैसा लग रहा है ये कमेंट बताइएगा, थोड़ा सा हम लोग इम्प्रूव कर सकते हैं कि कितना, और अपना भी थोड़ा सा राय विचार दीजिएगा आप लोग। और यहाँ पे देख सकते हैं ये प्रोबेबल टॉपिक्स का लिस्ट में इसके लिए डाला गया है, तो ये सब विजिट करिएगा आप लोग। एंड आप लोग आंसर राइटिंग कर रहे हैं कि नहीं कमेंट में बताइएगा, आंसर राइटिंग करना ही पड़ेगा। और बहुत सारा टेलीग्राम चैनल भी चल रहा है, वहाँ पे भी आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। हम लोग का भी टेलीग्राम चैनल है, वहाँ पे आप जुड़ सकते हैं। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये जी एस टू इकोनॉमी का भी क्वेश्चन है। यहाँ पे section three science and tech में हम लोग हैं और यहाँ पे क्वेश्चन भी प्रीवियस ईयर आप लोग सब देख सकते हैं। ये सब वीडियो हम लोग डालेंगे एंड हम लोग के साथ जुड़े रहें दोस्तों और शेयर करते रहें वीडियो और सपोर्ट करिए दोस्तों। And thanks again for watching and all the best और कीप सपोर्टिंग अस। एंड चलिए वीडियो ख़त्म करते हैं। All the best.